एलो प्रेंट्स आप सबका सौगत है अपने इस पॉजीटी परिवाल में कैसे हो आप सब MS Psychology percentage calculate करने के दो मेथड आज के वीडियो में हम discuss करने वाले है तो प्रेंट्स चलो शुरू करते हैं आज की वीडियो प्रेंट्स MS Psychology में total 13 subject होती है इसमें 9 assignment रहते हैं 9-3 paper रहते हैं, उसके बाद 2 practical exam रहते हैं, एक internship और एक project, इसे मिला के total 13 subject होते हैं, यहाँ पर assignment के मार दिये हैं, उसके बाद theory के मार दिये, MS psychology का theory का paper 50 mark का होता है, लेकिन जब भी यह mark grade card में update होते हैं, उसके double होके आते हैं, मतलब अगर आपको 50 out of 31 mark मिला हैं तो यह grade card में कितना आएंगा, 62 आएंगा, इसे double होके mark आते हैं, उसके बाद यहाँ पर यहाँ पर प्रेंट यहाँ पर प्रोजेक्ट और internship के mark दिये हैं, इसका calculation हम last में देखेंगे, सबसे पहले हम assignment और theory का calculate कैसे करते हैं, वह देखेंगे, calculate करने का format कैसा है फ्रेंट, assignment के आपके 30% mark count होते हैं, जितने आपको mark मिलें उसके 30% और theory का calculate करते हैं, theory में जितने mark मिलें, उसका 70% mark count किया जाता है, फ्रेंट अभी हम calculate करके देखते हैं कि कैसे calculate होता है, तो फ्रेंट अभी assignment में कितने mark मिलें, mpc1 में 85, तो 85 into 30, divided by 100, तो इसका answer आ गया, 25.5, लेकिन फ्रेंट आपको क्या करना है, point format में लेना है, इसका point का आपको round up करना है, round up के से करना है, 25.5 आ गया न, तो इसका round up होंगा, 26, 26 क्यों होंगा, 25 के बाद point 5, और उससे ज्यादा number आता है न, तो next वाला number हमें लिखना होता है, जैसे अभी हम यह आपे लिख लेंगे 26, अभी थेरी मार्का calculate करते है, थेरी में कितने मार्क मिले है, 62, 62 into 70, जोकि थेरी के 70 मार्क रहते हैं, इसलिए जैसे 62 into 70 divided by 100, तो इसका answer आ गया, 43.4, तो फ्रेंड यहापे देखो, 43 के बाद point 5 से कम है न, तो यहापे आपको 43 number लेना पड़ेगा, अगर 5 से ज्यादा रहता तो हम कौन सा number लेते, 44 लेते, लेकिन अब यहापे point 5 से कम है, इसलिए अभी हमें 43 number लेना पड़ेगा, तो यहापे लिख ल फ्रेंड यह हो गया, 69, तो यानि फ्रेंड 100 out of 69 मार्क हो गया, फ्रेंड अभी next paper का देखते है, MPC2, तो यहापे कितने 81 मार्क है, assignment में 81 into 30, divided by 100, तो फ्रेंड यह answer आ गया, 24.3, तो यहापे round up करके कितना होगा, 24 होगा, 24 इसलिए होगा, क्योंकि फ्रेंड 0.5 से कम है, इस divided by 100, तो फ्रेंड यहापे answer आ गया, 49, यहापे कोई point निया, तो आपको direct coordinate इसलिक देना है, यहापे 49, तो अभी हमें फ्रेंड इनकी addition करनी है, 49 plus 24, तो यह कितना हो गया, तो 73 मार्क होगे, फ्रेंड 100 out of 73, अभी third paper का देखते है, यहापे assignment कितने मार्क है, 90 है, तो 90 का हमें 30% लेना पड़ेंगा, और 3 का 70%, 90 into 30 divided by 100, फ्रेंड इसका answer आ गया है, 27, उसके बाद 80 मार्क करना, 80 का 70% करना है, 80 into 70 divided by 100, तो फ्रेंड यह answer आ गया, 56, अभी इन दोनों की addition करनी है, 56 plus 27, यह होता है, 83 मार्क, फ्रेंड, एसी format में आपको सारे addition करनी है, 3 के और assignment के, प्रेंड, यह जो total हुए है न, इन सब की आपको अभी त्या करना है, addition करनी है, इन सब की totaling होती है, 679, तो यह हम यहाँ पे note down करके रखते हैं, 679, 900 आउटा, मतलब 9 subject की यह totaling है, यह इसलिए 679 is equal to 900, अभी यह देखते हैं कि practical internship project के मार्क कैसे calculate करनी होते है, ठीक है, तो यहाँ पे न, बहुत ही easy है, यह calculate करना, यहाँ पे आपको कोई भी ऐसा format यूज ने करना है, तो यहाँ पे direct आपको 100 वाला format यूज करना है, मतलब आपको जितने मार्क मिले है, 100 आउटाप उतनी मार्क आपको calculate करने है, तो 86 लिखना है, उसके बार 89 तो 89, 77 तो 77, 74 तो 74, त प्रेंट यह हो गया, 326 तो अभी हमें इन दोनों की addition करने है, देसे देखो पहले assignment और थिरी की total कितने आगी, 679 आगी थी, 326 तो इनका भी addition करनी है, 679 तो यह answer आगया प्रेंट, 1005, 1005 को अभी हमें से divide करना है, 1300 से divide करना है, क्योंकि 13 subject है, हर एक subject 100 मार्क है, तो divided by हम कितना करेंगे, 1300, फ्रेंट यह divide करने के बाद answer आगया, 0.7730, इन्टु अभी हमें क्या करना है, इन्टु 100 करना है, तो अभी हमें अपने percentage दिख जाएंगे, परसेंटेज कितने हो गए, 77.30, फ्रेंट यह हो गई, फर्स मेटर और सेकंड मेटर बहुत की easy है, उसमें जल्दी से answer आजाएंगा, उसमें क्या करना है, जितने भी assignment के mark है, उनके addition करनी है, उनके addition यहापे मैंने calculate की, 756 आगई, उसके बाद जितने भी theory paper है, उनके addition करनी है, divided by 70 करना है, यहाँ divided by 30 करना है, तो 756 divided by 30 होता है, 226.8, और 644 divided by 70 होता है, 450.8, ठीक है, यह हो गया, उसके बाद अभी हमें practical के mark पता है, practical के mark है, 326, तो अभी हमें क्या करना है, 226.8 का round up होंगा, 227, और 450.8 का round up हो होंगा, 451 plus 326, तो इसका answer आएंगा, 1004, तो फ्रेंड, यहाँ पे दीखे, 1005 आयता, यहाँ पे 1004 आया है, तो एक mark का difference आता है, अगर आप second method से करते हो, तो एक mark का difference आता है, तो percentage आते है, 77.23, यहाँ पे percentage आते है, 77.30, फ्रेंड, आपको जो भी mark sheet मिलते है न, वहाँ पे first method का use किया जाता है, यही method है, फ्रेंड, calculate percentage, calculate करने का, बस फ्रेंड, इतना ही ता आज के वीडियो में, वीडियो helpful लगा, तो लाइक करिए, चानल पे नहीं हो, तो subscribe करिए, and thanks for watching.